पतित पावनी मा नर्मदा का प्रकाट्यों सव स्तनातन धर्मियों के द्वाराँ सहा पूर्वक भक्ति भाव से मनाया गया इस मौके पर नर्मदा तट गौरी घार समेट अन्य घाटों पर आस्ता का सैलाब उमर रहा है भक्तों ने विदिवत मा रेवा का पूजन करतान किया और सुक्सम्रत्धी की काबना की सुंसकारधानी में नर्मदा जैन्ती की धूम रही गौरी घार सहेट अन्य नर्मदा तट उपर बड़ी संख्या में पहुँचे भक्तों ने पतित पावनी मा नर्मदा के पावन जल में इस्नान कर विदि विधान से मा रेवा की पूजा की और मा को प्रसाद एवं चुन्टरी भी अर्पित की सनातन धर्मियों के लिए नर्मदा जैन्ती का विशेश महत्व है और यही बज़ा है कि नर्मदा प्रकार्टे उत्सब परसंस्कारधानी में उत्सब सा महौल रहा और मा नर्मदा के दर्शन मात्र से ही कईश्र धालू अपने आपको धन्य मानते हुए भक्ती में लीन अज हम मा नर्मदा जैन्ती मनाने के लिए यहां पर आए हम सब में बहुत अच्छे शित मा की आरादना पूजा पाठ की है आज मा का ज़मोच सव है प्रकाट उस्सब पर हम सभी शद्धालू एकत्र हुए हैं हम सभी ने मिलकर पूजन अर्चन और माता को भोग लगाया ह जबलपुर संसकार धानी के लिए यहां अत्यंत विशेज दिन होता है आज माता नर्मदा का प्रकाट उस्सव है हम सभी शद्धालू बल चरकर हिस्सा लेते हैं जो हो सकता है माता की सेवा करते हैं और सभी परिवार के साथ माता का प्रकाट उस्सव मनाते हैं नर्मदा के अंधी जबलपुर का एक बहुत पीमस और बहुत और स्पीशियस ओकेशन है जिसमें हम सब आते हैं नर्मदा की और यह तहवार मनाते हैं हमें बहुत अच्छा लगता है यहां कि और जबलपर के तो फेस्टिवल तारे एक तहवार या एक उत्सम है जो बहुत अच्छी तरीके से मनाया जाता है अधी पाटन से आएं हमनों करके मा की दर्शन करने के लिए इस अफसर प्रधार में कारिक्रमों का भी आयोजन हुआ वहें शद्धालों की सुरक्षा के लिहास से एक हाट पर होमगाट के जवान भी तैनात रहे